अजा एकादशी का महत्व अर्जुन ने कहा है पुंदरिकाक्ष मैंने श्रावन शुकल एकादशी अर्थात पुत्रदा एकादशी का सविस्तार वर्णन सुना अब आप कृपा करके मुझे भाध्रपद माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी के विशय में भी बतलाईए इस एकादशी का क्या नाम है तथा इसके वरत का क्या विधान है इसका वरत करने से किस फल की प्राप्ति होती है श्री कृष्ण ने कहा है कुंती पुत्र भादरपग माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को अजा एकादशी कहते हैं इसका वरत करने से सभी पाप नश्ठ हो जाते हैं इस लोक और परलोक में मदद करने वाली इस एकादशी व्रत के समान संसार में दूसरा कोई व्रत नहीं है अजा एकादशी व्रत कथा अब ध्यानपूर्वक इस एकादशी का महात्मय शरवन करो पौरानिक काल में भगवान श्री राम के वंच में अयोध्या नगरी में एक चक्रवर्ती राजा हरिश्चंद्र नाम के एक राजा हुए थे राजा अपनी सत्यनिष्ठा और इमानदारी के लिए प्रसिध थे एक बार देवताओं ने इनकी परीक्षा लेने की योजना बनाई राजा ने स्वप्न में देखा कि रिशी विश्ववामित्र को उन्होंने अपना राजपाट दान कर दिया है सुभा विश्वामित्र वास्तव में उनके द्वार पर आकर कहने लगे तुमने स्वप्न में मुझे अपना राजपाट दान कर दिया राजा ने सत्यनिष्ठ व्रत का पालन करते हुए संपूर्ण राजपाट विश्वामित्र को सौप दिया दान के लिए दक्षणा चुकाने हेतु राजा हरिश्चंद्र को पूर्व जन्म के कर्म फल के कारण पत्नी बेटा एवं खुद को बेचना पड़ा हरिश्चंद्र को एक दोम ने खरीद लिया जो श्मशान भूमी में लोगों के दाह संस्कारा का काम करवाता था स्वयंग वहा एक चांडाल का दास बन गया उसने उस चांडाल के यहां कफन लेने का काम किया किन्तु उसने इस आपत्ती के काम में भी सत्य का साथ नहीं छोड़ा जब इसी प्रकार उसे कई वर्ष बीद गए तो उसे अपने इस नीच कर्म पर बड़ा दुख हुआ और वहा इससे मुक्त होने का उपाई खोजने लगा वह सदैव इसी चंता में रहने लगा कि मैं क्या करूँ? किस प्रकार इस नीच कर्म से मुक्ती पाओ? एक बार की बात है वहा इसी चंता में बैठा था कि गौतम रिशी उसके पास पहुँचे हरिश्चंद्र ने उन्हें प्रणाम किया और अपनी दुखभरी कथा सुनाने लगे राजा हरिश्चंद्र की दुखभरी कहानी सुनकर महर्शी गौतम भी अत्यंत दुखी हुए और उन्होंने राजा से कहा है राजन भादो माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम अजा है तुम उस एकादशी का विधान पूर्वक वरत करो तथा रात्री को जागर्ण करो इससे तुम्हारे सभी पाप नश्ठ हो जाएंगे महर्शी गौतम इतना कहकर आलोप हो गए अजा नाम की एकादशी आने पर राजा हरिश्चंद्र ने महर्शी के कहे अनुसार विधान पूर्वक उपवास तथा रात्री जागर्ण किया इस व्रत के प्रभाव से राजा के सभी पाप नश्ठ हो गए उस समय स्वर्ग में नगाडे बजने लगे तथा पुष्पो की वर्षा होने लगी उन्होंने अपने सामने ब्रहमा, विश्णू, महेश तथा देवेंद्र आदी देवताओं को खड़ा पाया उन्होंने अपने मृतक पुत्र को जीवित तथा अपनी पत्नी को राजसी वस्त्र तथा आभुष्णों से परिपूर्ण देखा व्रत के प्रभाव से राजा को पुना अपने राज्य की प्राप्ती हुई वास्तव में एक रिशी ने राजा की परीक्षा लेने के लिए यह सब कौतुक किया था परंतु अजा एकादशी के व्रत के प्रभाव से रिशी द्वारा रची गई सारी माया समाप्त हो गई और अंत समय में हरिश्चंद्र अपने परिवार सहित स्वर्ग लोग को गया हे राजन यह सब अजा एकादशी के व्रत का प्रभाव था जो मनुष्य इस उपवास को विधान पूर्वक करते हैं तथा रात्रिजागरन करते हैं उनके सभी पाप नश्ठ हो जाते हैं और अंत में वे स्वर्ग को प्राप्त करते हैं इस एकादशी व्रत की कथा के श्रवन मात्र से ही अश्वमेद यग्य के फल की प्राप्ती हो जाती है जैश्री हरी